एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम यहाँ पर बात करेंगे जो ECS Switzerland T10 का आज के दिन का मैच नंबर टू होगा, जो खेला जाएगा पख्तून जलमी वर्सेस पावर सीसी के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है आपको लास्ट तक वॉच करना है। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि यहीं पर आपको फाइनल टीम, न्यू प्लेयर्स के स्टैट्स और ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे इसी वीडियो के तो जो आपको सबसे पहला कमेंट मिलेगा टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। ये जो मुकाबला है स्टार्ट होगा दो बजकर पंद्रह मिनट पर, सेम ग्राउंड पर मैच खेला जाएगा। आर्टिफिशियल विकेट है, 130 150 के बीच में स्कोर बनता है। 45 मैचेस हो चुके हैं, 23 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, 20 में चेज हुआ है। मतलब यहाँ पर देखो थोड़ा सा एडवांटेज है जो टीम पहले बैटिंग करती है, लेकिन ज़्यादा फर्क यहाँ पर नहीं पड़ता। पख्तून जलमी की जो टीम है इनका पहला मुकाबला जो है वो अभी चल रहा है। ओपन करेंगे इनकी तरफ से, देखो लास्ट के छः में से चार मैच हारी है इनकी टीम, थोड़ा सा गंदा खेली है। ओपन इनकी तरफ से कर रहे हैं इजहार हुसैन और आरिफ संगार। इजहार हुसैन देखो जो अभी इनका मैच चल रहा है ना उसमें विकेट कीपिंग कर रहा है, तो अगर ये बंदा विकेट कीपिंग करता है तो फिर ये आपको बॉलिंग करवाता नजर नहीं आएगा, ये बात आप ध्यान में रखना। अगर विकेट कीपिंग नहीं करता है तो वह बॉलिंग करता है। ये लास्ट के छः मैच में विकेट दो हैं, बल्ले से पंद्रह तैंतालीस बहत्तर आठ एक है। आरिफ संगार ये आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी देगा। लास्ट के छः मैच में दो विकेट है, बल्ले से पचहत्तर तीस चौंतीस नब्बे और दस है। अब्दुल्ला हमदर्द है, ये पहला जो मैच हो रहा है ना अभी उसमें ये खेल नहीं रहा, तो इस पर आप ध्यान मत दो। अगर खेलता है तो रिकॉर्ड आपके सामने लिखा हुआ है, पहले मैच में नहीं खेला तो अभी छोड़ के चलो। बासिर अहमद है, ये बैटिंग के साथ साथ आपको दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग यहाँ पर देता है। लास्ट के जो छः मैचेस हैं वहाँ पर अगर आप देखो पाँच विकेट इसके नाम है, बल्ले से पाँच not out, पंद्रह not out, छः और जीरो हैं। फिर आएंगे यहाँ से राजशेखर कृष्णा मूर्ति, ये एक स्पिनर है और ठीक ठाक बॉलिंग करवा लेता है। दो मैच में दो विकेट है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में पाँच मैच में छः विकेट है। मोज भट्ट ये एक मीडियम पेस बॉलर है, इसने देखो छः मैचेस जो खेले हैं लास्ट के उसमें इसके नाम चार विकेट है। हालांकि हर मैच में इसको दो ओवर नहीं मिले, लेकिन बॉलिंग अच्छी खासी करवा लेता है, ये बात आप ध्यान में रख के चलिएगा। फिर आएंगे यहाँ से हैदतुल्लाह सिनवारी, इनकी अगर मैं बात करूँ तो इनके नाम अगर आप देखो तो लास्ट के छः मैच में दो ओवर डालें, विकेट कोई नहीं है, बल्ले से छः छः हैं, ज़्यादा बॉलिंग नहीं मिल रही इसको। सुबहानुल्लाह सिरजात यहाँ पर देख सकते हो चार मैच में दो ओवर डाले हैं। असाद सईद कोई खास रिकॉर्ड नहीं। जुल्फ़िकार अली आज का जो मैच अभी चल रहा है ना उसको मैं लाइव भी देख रहा हूँ, तो उसमें इसने एक ओवर डाला है और उसमें सत्रह अठारह रन के करीब दिए हैं, तो बॉलिंग करवा सकता है। अरशाद भट्ट भी मैच खेल रहा है लेकिन विकेट कीपिंग नहीं कर रहा है, ये बात आप ध्यान में रखना, और बैटिंग नीचे करता है। तो यहाँ से देखो अभी के लिए आप रख सकते हो इजार हुसैन, आरिफ संगार, बासिर अहमद, राजशेखर कृष्णामूर्ति और मोज भट्ट। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से दो प्लेयर खेल रहे हैं, एक तो खेल रहे हैं नसीर खान जिनको एक मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं मिली थी। दूसरा जो प्लेयर खेल रहा है वो है नसीबुल्लाह अजीज़, ये भी बॉलिंग कर सकते हैं, हालांकि रन बहुत देते हैं। तीन मैच में इनके नाम एक विकेट है और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में इनके नाम चार मैच में पाँच विकेट है। बाकी और कोई चेंज होता है मैच में तो उसके स्टैट्स आपको मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पे। अब देखो इनकी तरफ से ना आपको स्टार्टिंग के ओवर बासिर अहमद, कृष्णा मूर्ति, इजाज हुसैन तो डालेंगे नहीं क्योंकि वो विकेट कीपिंग कर रहे हैं, और डेथ में आरिफ संगार, मोजबट और ए हमदर्द। दूसरी जो टीम है पावर सीसी की टीम, इनका ये पहला मुकाबला होगा। अब इनकी तरफ से ओपन कर सकते हैं सफियात उल्ला और अशाद महमूद। सफियात उल्ला अगर ओपनिंग करता है तो ही काम का है, अदरवाइज उतना खास प्लेयर ये है नहीं। आप देख लो इसके नाम क्या है, तेरह है, नौ है, एक है, ज़ीरो है और बीस है, तो उतना तगड़ा रिकॉर्ड इसका है नहीं। अशाद महमूद ये बहुत तगड़ा प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से तगड़ा है। लास्ट के छः मैच में तीन विकेट है, बल्ले से बाईस, दस, छियालीस, ग्यारह, इकतीस, बीस है। फराज वीरक ये भी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, बयालीस, एक, उन्नीस, सत्ताईस, पाँच, तैंतालीस है। अनसरुल्लाह सफ़ी ये विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिख जाएगा और विकेट कीपिंग सेक्शन से एक अच्छा पिक है, सात और सैंतीस की पारी खेल चुका है। असदुल्ला सैयद पंद्रह, सात, अठारह, तीन है। ओसामा महमूद ये बंदा पहले ओपन कर रहा था और दो ओवर डाल रहा था, लेकिन अभी ये ओपन नहीं कर रहा, अभी ये नीचे खेल रहा है। लास्ट के जो छः मैचेस हैं वहाँ पर छः विकेट है, बल्ले से यहाँ पर उनतालीस, चार, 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 बारह और चौदह रन की पारी इसके नाम है। फिर आएंगे यहाँ से फरीद अहमद। फरीद अहमद की बात करूँ तो लास्ट के छः मैच में तीन विकेट है, बल्ले से यहाँ पर छः not out, छत्तीस not out, zero, ग्यारह और सात not out है। तो ये बैटिंग तो कम करवाता है लेकिन बॉलिंग बहुत अच्छी करता है। शमसूर सफ़ी चार मैच में आप देखो इसके नाम आठ विकेट है, बहुत ही अच्छी बॉलिंग कराई है। फैज़ल फैज़ल मीन रशेक हैं, ये ज़्यादातर मैच में आपको एक ओवर की बॉलिंग देगा। लास्ट के छः मैच में इसके नाम एक विकेट है, बल्ले से दस not out, दो not out है। फिर आएंगे ऐसे अमीनुल्लाह रहीमी, इसने देखो चार मैच में से सिर्फ एक मैच में बॉलिंग कराई है जिसमें एक विकेट है। अता सजीद कोई खास रिकॉर्ड नहीं, पिक कर सकते हो यहाँ से। सिर्फ सफ़ियतुल्लाह अगर ओपन करता है तो आप ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ से असद महमूद अच्छा पिक है, फराज वीरक अच्छा पिक है, अनसरुल्लाह सफ़ी विकेट कीपिंग सेक्शन से बहुत अच्छा पिक है, ओसामा महमूद है, फरीद अहमद है, शमशूर शफ़ी है। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग का ओवर डालेंगे एस सफ़ी, ओसामा महमूद, डेथ में आएंगे अशद महमूद, फरीद अहमद, एफ रशेक। एनालिसिस वाला जो पार्ट था इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलते हैं डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम मिलेगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको वीडियो के टाइटल में जाना है, मोर पर क्लिक करना है। आप कहाँ चले जाओगे? आप चले जाओगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप जाओ कमेंट सेक्शन में, तो जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा ना टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर ना आप इजीली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी के लिए देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में आप देखो विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है अनसरुल्लाह सफ़ी, बहुत अच्छी बैटिंग की थी लास्ट मैच में, बैटिंग सेक्शन से रखा है आरिफ संगार, इजार हुसैन, अशद महमूद, फराज वीरक। ऑलराउंडर सेक्शन से ओसामा महमूद, शमसूर सफ़ी, मोज भट्ट और बॉलिंग सेक्शन से फरीद अहमद, बासिर अहमद और राजशेखर कृष्णामूर्ति। कैप्टन मेरे यहाँ पर आरिफ शंगार, वाइस कैप्टन ओसामा महमूद है। लेकिन अगर Izar Hussain as a normal player खेलता है, मतलब विकेट कीपिंग नहीं करता है, तो ये भी एक बहुत अच्छा वीसी का ऑप्शन रहेगा। लेकिन अभी के लिए टीम यही है, फाइनल टीम जो भी होगी वो आपको मिलेगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।